क्या माहूल है अब की बार परवाला के तो जी तिकूना मुकाबला में रनबीर गंगुवा की जीत निश्ची ता इसे वो राहूल गांदी भी आनवा करें एक दो दिन में परवाला हैं खास तोरता है रामनिवास घोड़े लेगे रहे लिकान काता है वो उनका अनगा कितना राहूल गांदी तो ना को नफा ना को नुकसान कि मैं आपने वोट उटाएं के नतिवी करा कि कि मैं कितने गजार वोट किस पास से जाओंगे कितने किस पासे जाओंगे कितने किस पासे जाओंगे वोट की दो जी जो पोलिंग होगी मैंने का चलो सवा लाग का सपास पास सब्सक्राइब करेंगे एक्चुली में हलके की सिच्वेशन क्या है माहल क्या है कौन सा केंडिडेट मजबूत है कौन सा कमजोर है कौन कितने वोट ले करने वाड़ा है क्या कुछ आकड़े समीकरण बर्वाला हलके के हैं वह इस गाओं के लोगों से जानेंगे कि यह जो है किस पार्टी को कहा ख़ड़ा हुआ देखते हैं और शुरुआ जो है इनसाफ से हम करते हैं हाँ जी क्या माहल है अब की बार बर्वाला कि माहल तो जी त जीतनी सितले चाइव आपने नहीं तेकोऑना करते हैं नहीं दस हजार से उपर्मलब का एंपना पोस्न दिया और तो इसकूणा को जिरो जुकौना काना नुक्सानरे नहीं थो नमबर बाओगी ले बेठे ही गोड़ाने यहां विल्कुल विल्कुल आचा आप किसके समर्थ होगा आप कौन से पाटी का निलाको माँ तो कांगरज का कांगरज सका हुँ रामनिवास गोड़े लाको का आचा हां जालो वह राहुल गांदी वियान वाग रही मैं दो दिन भ फाइदा होगा बहुत फाइदा होगर जो नई बेटी एडी जोटी का जोड़ लगाना पड़ागा जो रसाल जागरा बेटी है रूसी है तो उसका नुक्सान है हाँ और हम तदी मैं तो उड़ा साब की गलती माननू हूँ बैस चलो टेकट तो ले गया था ज्यादा ले गया की फाइट हो तो दोना हम कोण जिता है फाइट जिए हो फेर रंविर गंगुवा का पलड़ा बारिया कम से कमी दस जार बोट से उपर जीता है आच्छा जी जी किये कुछ माहुल लगना लाग रहा आपका हिसाब साही ना पड़े समीकर न बता दिए चाही बताओं जी तो मैंन के चलो पत्सीस हजार तो खराब लगाए लो उनक इस तरहां लगाए लो बच्छतर पाल आएगा आट बट नंत रामबर वाड़ा यह ता बटी आएगी है तो इसमत चाड़ी सजार और पिंतारी सजार बोट बीजेपी लेवा लेवा है जी और राम निवास गोड भी यह जी चाड़ीगा ददना बता एक तीकोंडिया मुकाबला है तीकोंडिया मुकाबला मैं रणी तो नियुक्ता ने बनाया दिया आप इनलों तर टिकेट मिलगी उसका फरक पड़े रहा है ना जीट नहीं जीटती नहीं जी आ पने क्यों लागे लोग उसने वोट दो तो इनलो का वोट बैंक थोड़ा पहती है तो इसकी वज़ेत है या फाइट में थोड़ी ही थोड़ी ही हाई दूसरा नंबर पर यह तकीकत है हाँ संजना तो जानी तो है तीसरा नंबर पर और बाकिया ले बेठेगी गोड़ाना आवा है श्रूड गाम के लोग भी रूख के मान लागे उले जिना तो मारगाम की बहुना मारगाम की बेटी दो तीन दिन तो शुरू है मैंनू देखुए भाई रम निवास गोडेला वी जो अर्जंगा आजा के मंचा पकेया वागई वोट काट हुआ ता बचना है तो यह जो बरच यह तो बदोड़की है तो इस चुनाओ के अंदर पुरानी पैंसन एक एहम दा रहेगी करमचारी इस चुनाओ को मोड़ने में एक एहम विकाने बाएंगे मोडेगा किस तरफ ही तो बता दो जो पुरानी पैंसन भाल करेगा करमचारी बड़ा समझदार है और यहां की सासन और सत्ता को चलाने में करमचारी का है उनको सब पता है पुराणी पैंसर कोन भाल करेगा जो पुरानी पैंसर भाल करेगा करमचारी उसके साथ है किसी पार्टी के साथ नहीं है जो पुरानी पेंसन भाल करेगा यदि बीजेपी सरकार भी हमारी पुरानी पेंसन भाल करती है हम उसका भी धन्यवाद करेंगे यदि कॉंग्रेस पुरानी पेंसन भाल करती है हम उनका भी धन्यवाद करेंगे यदि इनलो पुरानी पेंसन भा के साथ होता है जो हमारी पुरानी पराणी पार्टी हो जिमत राजस्थान से हो जित्ते का उसकी मिठाई खाने के लिए घर यह जिए नियाना गाहों से जो है वीडियो बनाई है और नियाना गाहों के लोगों से पुछा है कि माहोल क्या है कौन सी पार्टी किसको आगे मान रही है लोग और किस कंडिडेट के होने से किसको फाइदा नुक्सान है वह इन्हों ने खुल के बताएं खेर तस्मीने जहीं है यहीं तक लगातार सिल्सला इसी तरिकी से जारे रहेगा दिखाते रहेंगे सिर्भ अबस्क्राइब